मैच का क्या अपडेट है?
Score तो देखो फटाफट Cric Rocket पे फटाफट।
Cric Rocket download now.
तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका Sports Tak में। Chennai Super Kings और राजस्थान रॉयल्स के बील बीच में हाल ही में मैच खेला गया था Chepauk में और वहां Chennai Super Kings को जीत मिली थी और जिस तरह से CSK ने सारे फैंस को मैच के बाद रुकने कहा था, ये अटकलें लगाई जा रही थी कि शायद Chepauk में ये CSK का Thala का आखिरी मैच हो सकता है। अब इसको लेकर CSK ने ऑफिशियली कुछ नहीं कहा है, लेकिन अनुमान यही लगाया जा रहा है कि शायद Chepauk में MS Dhoni ने अपना लास्ट मैच खेल चुके हैं। अब Thala की बात की जाए तो जिस तरह से वीरेंद्र सहवाग ने कुछ दिन पहले कहा था कि जब भी Chennai Super Kings का मैच होता है तो लोग केवल और केवल MS Dhoni Thala को देखने जाते हैं, यहाँ तक कि उनके खुद के बेटे चाहते हैं MS Dhoni को देखना। और इसको लेकर अब Harbhajan Singh ने बात की है। Harbhajan Singh का मानना है कि MS Dhoni एक ऐसे शख्सियत हैं जो आपको नेक्स्ट सीज़न भी CSK डगआउट में नज़र आएंगे। किस रोल में नज़र आएंगे, किस कैपेसिटी में नज़र आएंगे, ये तो उन्होंने कहा कि ये आपको शायद बतौर मेंटर नज़र आ सकते हैं, बतौर कोच नज़र आ सकते हैं। इसके अलावा Harbhajan Singh ने एक बहुत बड़ी बात भी कही है। उन्होंने ये कहा है कि MS Dhoni के बिना CSK में एक पत्ता भी नहीं हिलता है। उन्होंने इस टीम को बनाया है, अपना खून दिया है, पसीना दिया है और इस पूरे बात को सपोर्ट किया है Ambati Rayudu ने। तो एग्जैक्टली Harbhajan Singh ने MS Dhoni और Chennai Super Kings को लेकर क्या कहा, उसको लेकर हम बात करेंगे इस वीडियो में, और Ambati Rayudu ने क्या कहा है। सबसे पहले Harbhajan Singh की बात करते हैं। Harbhajan Singh ने MS Dhoni और Chennai Super Kings को लेकर क्या कहा, कैसे जो है उनको लगता है कि आने वाले सीज़न में शायद CSK के नए रोल में आपको MS Dhoni नज़र आ सकते हैं, लेकिन CSK का हिस्सा वो हमेशा ही रहेंगे। तो उन्होंने क्या कहा, आइए देखते हैं। उन्होंने कहा ये टीम का मालिक है, आ, आ, उसकी मर्ज़ी के बिना वहाँ पत्ता भी नहीं हिलता। ये उनकी टीम है, उन्होंने इस टीम को अपना खून पसीना और सब कुछ दिया है। वो हमेशा CSK ग्रुप का हिस्सा रहेंगे, चाहे एक मेंटर के रूप में या एक कोच के रूप में, वो वहाँ सब कुछ है। उन्होंने कहा आने वाले सीज़न में आप निश्चित रूप से उन्हें CSK डगआउट में देखेंगे, शायद एक खिलाड़ी के रूप में नहीं बल्कि किसी अन्य क्षमता में, लेकिन वो खिलाड़ियों के साथ रहेंगे। तो सवाल हमेशा यही उठाया जाता है कि क्या आ, 2025 सीज़न में MS Dhoni CSK का हिस्सा होंगे नहीं होंगे। हर साल यही सवाल होता है कि क्या ये IPL में MS Dhoni का लास्ट सीज़न है, और यही कारण बहुत सारे फैंस जो हैं स्टेडियम का रुख करते हैं MS Dhoni को देखने के लिए। इस बात को Harbhajan Singh ने रखा और इस बात पर Ambati Rayudu ने जवाब दिया और क्या कहा, आइए जानते हैं। Ambati Rayudu ने कहा, बजीपा ने सही कहा कि ये उनकी टीम है, उन्होंने उस कल्चर को डेवलप किया जो वर्तमान में मौजूद है, जो प्रेजेंटली आप देख सकते हैं इस पूरी टीम में। वो उस फ्रेंचाइजी में खिलाड़ियों को नर्चर करते हैं, कर रहे हैं और वो निश्चित रूप से वहाँ रहेंगे। उन्होंने कहा कि जिस तरह का एनवायरनमेंट कल्चर बनाया गया है वो MS Dhoni ने बनाया है और वो हमेशा से CSK का ही हिस्सा रहेंगे। आप लोग मुझे बताइए कि क्या जिस तरह से Harbhajan Singh ने कहा है कि आगे आने वाले सीज़न में Chennai Super Kings में बतौर मेंटर या कोच के तौर पर आप माही को देखेंगे, Thala को देखेंगे, आप भी उनको उस रोल में आगे आने वाले सीजन में देख रहे हैं या नहीं? उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।